हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका मेरे चैनल में, आज हम पढ़ेंगे Middle March novel तो मैं आज आपको Middle March novel के बारे में बताने चा रही हूँ तो देख लेते हैं हमारी Middle March novel के बारे में यहां पर सबसे पहले में बताती हूं इसके बारे में कि यह published कब हुई थी यह publish हुई थी 8 volumes में 1871 से 72 तक इसको लिखाता English writer George Elliot ने इसके साथ इसका subtitle अगर मैं देख बताऊं तो यह है A Study of Provincial Life क्या मतलब है इसका? इसका meaning यह है कि यह एक रिप्रेजंट कर रही और्डिनरी पीपर की लाइफ को Ordinary Logo की लाइफ को रिप्रेजंट कर रही है फुरी नॉवल और एक 19 सेंचुरी जो हमारा England था उसको भी रिप्रेजंट किया जा रहा है इस नॉवल के द्वारा यहां पे हम इसमें देखेंगे कि कैसे एक industrialization होता है और social mobility grow होती है और rise होता है motion class और जो middle glass है हमारी उसका rise होता है यहां पे हम देखते हैं George Elliot जो है अगर मैं आपको एक चीज़ बताओ उनके बारे में तो George Elliot जैसा कि आपको नाम से दिख रहा होगा कि एक man है यह दरवसल man नहीं woman है ओके यह इनके नाम है लेकिन यह एक woman है इनका real नाम जो है वो Mary Ann A. Evans है और इन्होंने बहुत सारी famous books लिकी है Adam Bede and the mill on the floss and see last marner ओके जो George Elliot के दुआरा यह लिकी गई है 19th century land को represent कर रही है और जब जैसे मैं बताऊं George Elliot जो है यह basically Victorian era को रिप्रेजेंट करने के लिए जाने जाती है आगे देख लेते हैं इसके characters novel के आपको मैं जैसे आगे भी बता दूँगी summary यह तो बहुत थोड़े से character है और जैसे जैसे मैं चलूँगी story के साथ तो मैं उस time पर आपको बताती भी जाओंगे यहां पर डोर होती है जो में करेक्टर है जो है गोरिंगे से और जो होती है चाहती है जो है तो है तो है पेषन से दौक्टर है बहुत इंटलिजन पर रहेंच व adap redefald बता है ङूंके बंडीमोर्च में हैं जो कहानी में वो श्रूर होती है कहानी चुरू है डोरोथिया से डोरोथिया जो है 19 एर्व और्फन गर्ल है और्फन इनके पेरेंस नहीं है एक यंगर शिस्टर है सीलिया नाम की पने अंकल ब्रूक के साथ रहती है ब्रूक के साथ यहां पर जो है यह दोनों ही marriage के लिए able है दोनों के दोनों marriage के लिए able है तो यहां पर डोरोतिया जो है वो attract होती है Edward से ओके और Celia जो है वो Sir James से शाधी करती है और यहां पर Edward जो है वो 45 years old है 45-year-old बहुत जादा ही age difference है दोनों के बीच में मगर फिर भी जो है डोतिया इस proposal को accept कर लेती है ओके यहां पर फ्रेंड एंड रोजमोन की बारे में बताओं तो यह एक eldest बड़े children हैं दोनों बड़े दोनों ही elder है मेर है जो मिडल मार्च के उनके बच्चे हैं यह दोनों और फ्रेड के बारे में बताओं तो यह फ्रेड फेलियर है और बेसिकली जो फ्रेड नाम के character है यह इसमें ऐसे दिखाए गए हैं कि बहुत जादा करजे में डूबे वे हैं और लोगों सो धार ले रखा है और उसको के लिए यह और कर्ज मांगते हैं और कुछ काम नहीं करते हैं बस वेस्ट करते हैं चीजों को लेके तो यह दिखाया गया इनका ऐसा character यह पे जब डॉरतिया की शादी होती तो वह हनीमून के लिए जाती है रोम में ही इनकी जो टैंशन है वो शुरू जाती है इनकी की तरफ होता है अपने काम को लेके होता है इसलिए वो डॉरतिया को जादा टाइम नहीं दे पाते हैं इससे डॉरतिया बहुत अलोन फील करती है और इनके बीच में जो है बहुत जो है बहुत लड़ाई का महौल ही रहता है तनाव का महौल रहता है इनके बीच में हमेशा यहाँ फर लेडिस लो जो हैं वो इनके कसौब उनके यंगर कसन है और लेडिस लो और डोरतिया की जो पूरी की पूरी इनकी पूरी की पूरी की पूरी कूरी कंडीशन है वो बहुत अच्छी है condition in the sense like यह दोनों दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं यह दोनों फ्रेंड है एक दूसरे के एक दूसरे की मदद करते हैं एक दूसरे के साथ रहते हैं जब तक हनीमून में रहते हैं बनाने जाते हैं वहापे तब तक यह जो है इसे वो डैप्ट के बहुत ज़्यादा दबेवे हैं और उसको पे करने के लिए अनेबल हैं उसको पे नहीं कर पा रहे हैं और मैरी इसके फादर एक लड़की है मैरी नाम की उसके फादर है मिस्टर कैलब गार्थ उससे बोलते हैं कि तुम मेरे को को साइन कर दो इस करजे में मतलब यह कहते हैं कि या मुझे तुम अभी करजा दे तो मैं अपने जो अंकल है उनसे करजा लेके दे दूँगा उनके पैसे आने वाले हैं अंकल कौन है इनके फ्रेड है सौरी फीदर स्टोन है फीदर स्टोन के बारे मताँ तो यह एक ओल्ड है, बहुत जादा ओल्ड है, अभी बिमार चल रहे हैं, बिमार चल रहे हैं, तो फ्रेड को लगता है कि अपनी पूरी प्रॉपर्टी है, मुझे छोड़के जाएंगे, क्योंकि इनका इनलेजिटिमेटिक सन है, उसको जादा इनकी जो है, रोजा मॉन, तो रोजा मॉन जो है, इन दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी जमती है, यहां पर रोजा मॉन बहुत एजुकेटिड है, बहुत ब्यूटिफुल गर्ल है, यहां पर विल लेडिस लॉबी आ जाते हैं, मिडल मार्च में रहने के लिए, और के लिए पॉलिटिकल करियर अपना शुरू कर लेते हैं, मिडल मार्च में, ओके, यहां केसाववन जो है और जैसे ही डोजाती है और यह दोनों के सबन आते हैं रोम से अपने हनी मून के हनी मून के सब आपिस आते हैं, उप जो केसाववन है, इनको हर्ट अटेक आटेक आ और मरने से पहले वो दोरतिया से आपस में बाते करते हैं क्वेश्टन्स कूछते हैं लेकिन जैसे ही दोरतिया उसका जवाब दे पाती वो मर चुके होते हैं जैसे यह मरते हैं तो रोतिया जो है उनको एक idea आता है कि क्या उसे शादी कर लेनी चाहिए या फिर यह property छोड़ दिनी चाहिए क्योंकि बेसिकली जो डोरतिया है वो इनकी कसौब उनकी जो है विडो है इसलिए प्रॉपर्टी इनकी के नाम रहेगी और अगर वो किसे और से शादी कर लेदे तो प्रॉपर्टी उनके नाम से चली जाएगी यहाँ पर जो है वो डिसाइड करती है अभी इन सब चीजों को सर जेम से मिलती है और वो देखती है उनका न्यू बोन बेबी जो है अर्थर नाम का और वो दोनों काफी कुछ है अपनी मैरिज लाइज लाइफ में यहाँ लाइजेट भी डैप्ट के अंदर आ जाता है डैप्ट के अंदर कैसा जाता है मैंने आपको बताओं जैसे लाइ पानी की तरह पैसे बहाती है वो विल-फजाटी स्लॉग की दिरफ चला जाता है वो विल-फजाटी स्लॉग के साथ रलेशिचन बनाते हैं दोनों आपस में रलेशिचन बनाते हैं यहाँ पर हम जब आगे देखते हैं तो fred ने मैरी को प्रपोस किया बेसिकली भी होता है जो फ्रेड है वो अपने जॉब में लग जाते हैं मेरी के फादर के साथ यहां ब्लस्ट रोड के बारे बारे बताँ तो यह एक स्टॉन कोट खरीते हैं Mr. Rigg से और इसके बारे में और बताँ तो ब्लस्ट रोड जो है वो ब्लैक मेल किये जाते हैं जॉन रैफल के द्वारा, जॉन रैफल की जिमागी कंडिशन वैसे तो ठीक नहीं थी और ब्लैकमेल की जाते हैं कि जो ब्लेस्टोड उनका पास अच्छा नहीं रहाता तो रैफल क्या कहते हैं कि तुमने तुम्हारा जो पास रहों में जानता हूँ और अगर तुमने मुझ आपस में ट्रिंक वगएरा करते तो हैं यहां पर रैफल की मौत तो जाती है अब इसमें नैच्रल कॉस से मौत होती है अलकोहलिजम पीने से उनको मौत होती है लेकिन जो पूरा का पूरा शक है वो ब्लेस्टोड पे आता है और यहां पर लाइजेट भी मौजूद है तो जो है पूरा का पूरा शक उसी पे आएगा यहां पर लाइजेट की जबान बंद करने के लिए ब्लेस्टोड ने उनको ब्राइट के तौर पे लोन दिया ओके तो यहां पर रैफल जो है इसके बारें बताऊं तो इसने दो शादिया कर रखी थी बैसिकली इसने पहली इसने विल लेटिसलो की ग्रैंड मदर से की है ओके यहां जो विल है वो आजाता है विल आजाता मतलब यहां पर डोरोतिया जो है वो इन दोनों को पकड़ लेती विल एंड रोजाम उनको आपस में और जब वो देखती है उनको एक बैट कंडिशन में दोनों आपस में लाइफ में कोई भी नहीं है तो यहां पर विल बहुत अंगरी होता है क्योंकि वो यह सब नहीं करना चाहता था लेकिन यहां पे रोजामॉंड ने जो है उनको अपनी दरफ अट्रैक्ट किया बाद में वो रोजामॉंड के दरफ कहता है उनसे एंगरी होता है कि तुमने सारे सिचुएशन क्रियेट की है और मैं बहुत गिल्ड फील करा हूँ गिल्ड मतलब क्योंकि रोज जो दूरोतिया वो बहुत दिसपॉइंट होती है और उसको हेट करने लग जाती विल को तो यहाँ पर सर जेम्स जो है वो सला देते हैं विल को कि देखो तुम यही रहो कभी न कभी तो दूरोतिया को तुमारे सिच्चाई की बारे में पता चल जाएगा कि तुम ठीक हो तुम गलत नहीं हो और यहाँ पर इस वक वो बहुत अकेली है उसको प्रोटेक्शन की जरूत है तो तुम प्लीज यहीं पर रहो तो इस तरह से वो आपस में बात करते हैं सर जेम्स और विल और यहाँ पर जैसे ही मौत हो जाती है यहाँ पर बलेस्ट रोट की स्टॉरी शुरू हो जाती है बलेस्ट रोट और उसकी मौत हो जाती है जैसे राफल की तो यह पूरी की पूरी जो स्टोरी है मिडल मार्च में गुम जाती है प्लिस लोगों को उनके पास्ट के बारे में भी पता चल जाता है और लोगों को सारों को लगता है कि जो लाइजेट है उन्होंने भी लोन की तरह तौर मतलब एक जिसे एक रिशवत की पर लोन लिया है तो यहां पर यह पूरी की पूरी स्टोरी शुरू होती है होता क्या है यहां पर डोरतिया जो है और भी बहुत तोतिन लोग है वह यह बिलीब करते हैं कि लाइजेट कभी ऐसा नहीं कर सकते और कोई ना कोई वजा रही होगे इसको करने के पीछे और यहा एक डैट बोलती है फ्रेड जहां पे है एंड हमारा नॉवल का आता है फ्रेड जो है वो अपने अच्छे काम में लग जाते हैं मिस्टर गार्थ के साथ और अपनी प्लैनिंग करते हैं मैरिज की मैरी के साथ और दोनों ही काफी अच्छे मतलब पैसे जोड़ रहे हैं और एक अच्छी लाइफ जीने के लिए एक कदम बढ़ाते हैं यहां पर विल जो है वो आता है और डोरतिया दोनों आपस में यह जो है डिसाइड कर लेते हैं कि शादी करेंगे अब हम दोनों और डोरतिया यह डिसाइड करती कि मुझे प्रॉपटी नहीं जी है मुझे स्रिफ विल चाहिए है उसको पता चल जाता है कि विल की कोई गलती नहीं है तो यह दोनों डिसाइड करते हैं और वो प्रॉपटी छोड़ देती है सारी की सारी के जौब उनकी यहाँ पर दोनों मैरिज करके शादी करके लंडन में चले जाते हैं ओके यहाँ पर विल जो है वो पार्लेमेंट के लिए लेक्ट हुए होते हैं लंडन की और यह अपनी खुशी खुशी की लाइफ जो है जीते हैं और इनके दो बच्चे होते हैं तो यहां पर यहां तक पूरी की पूरी Middle March की स्टोरी का end हो जाता है happy ending से ओके यहां पर मैं इसकी themes के बारे बताऊं तो themes main है the woman questions and marriage life obviously marriage life को represent कर रही है कैसे कैसे characters की marriage successful होती है कैसे unsuccessful रहती है ओके तो यह था Middle March novel के बारे में basically इसमें जो बताया जा रहा है वो एक life है डोरोतिया की और जो character है Middle March के उनको दिखाया जा रहा है so I hope you guys understand this novel and if you like this then share it and